अब ऐसा है कि प्रेसी राइटिंग को और अच्छा बनाने के लिए कुछ चीज़ें हमें करनी चाहिए और कुछ चीज़ें हमें नहीं करनी चाहिए। तो डूज में कुछ चीज़ें दी हुई हैं कि हमें ये इन चीज़ों का ध्यान रखनी, रखना चाहिए। क्या क्या है? Begin with basic idea of the passage to make a precis convenient to read. So क्या करना है, हम पढ़ेंगे इसी व्यू को ध्यान में रख करके कि हमें इसका बेसिक आइडिया यहाँ से एक्सट्रैक्ट करना है, हमें जिस्ट लिखने जाना है। तो इसलिए जिस्ट तभी लिख, हमें, हमें जो पैसेज है ना उसका कलेजा निकाल करके रख देना है, उसका हृदय निकाल करके रख लेना है, फालतू की चीज़ें काट देनी है और उसका जो हृदय है उसको निकाल करके हमें रिप्रोड्यूस करना है और उसी को बोलते हैं प्रेसी राइटिंग। इसलिए बेसिक आइडिया का ध्यान रखना है। Give a clear idea pertaining to what the reader is about to read. So आप कहना क्या चाहते हैं ये बातें रीडर को समझ में आनी चाहिए। While reading the passage, make a note of all the important points and include them in the précis writing. जैसे कि हमने पहले भी बताया है कि जब हम रीडिंग करेंगे तो रीडिंग करते समय जो भी पैसेज के इम्पोर्टेंट फैक्ट्स होंगे उनको हमें नोट डाउन करना है और उन्हीं से हमें फर्दर प्रेसी राइटिंग में आगे बढ़ना है। Follow the main idea of the passage with the fact, points of improvement, methods, etc mentioned in the comprehension. So क्या करना है, मेन आइडिया के पीछे हमें पढ़ना है। मेन आइडिया क्या है उस पैसेज का, अगर वो पकड़ में आ गया तो हमारा प्रेसी राइटिंग अच्छा हो गया। Include all the important keywords and terms which are used in the passage. So अपनी बात अपने तरीके से हमें लिखना है। बातें किसकी है, जिसने पैसेज लिखी है उसकी बातें हैं। कौन सुना रहा है, हम सुना रहे हैं। किसके शब्दों में सुना रहे हैं, हम अपने शब्दों में सुना रहे हैं। लेकिन जहाँ कहीं भी कुछ कीवर्ड दिया हुआ है उस कीवर्ड को भी हमें अपने प्रेसी में शो करना पड़ेगा, कहना क्या चाहता है वो। Keep a track on the tenses you use. Data related to historical events of the past must be described in the past tense only. अगर कुछ हिस्टोरिकल इवेंट हमें पैसेज के रूप में दिया हुआ है तो उसको तो हमें पास्ट टेंस में ही लिखना पड़ेगा, इसलिए लिखते लिखते कहीं हम फ्यूचर में ना भाग जाएं, हमें इस बात का ध्यान रखना, रखना है। मैक्सिमम पैसेज होता है वो पास्ट टेंस, पास्ट हिस्ट्री ही होता है, हिस्टोरिकल इवेंट्स ही होता है, इसलिए मैक्सिमम का जो रीराइटिंग है, जो प्रेसी राइटिंग है, वो पास्ट टेंस में ही होता है, इसका ध्यान रखना है।
There must be a relation between the data you are writing in précis. You should have some common link. So relation होना चाहिए डेटा का, इधर से कूद करके वहाँ बैठा दिए, वहाँ से काट करके वहाँ पेस्ट कर दिए, ऐसा करने से बचना है। अब कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो हमें नहीं करनी है। So don'ts for the précis writing क्या क्या है? The length of the précis must be shorter than length of the passage. कहीं ऐसा ना हो कि प्रेसी राइटिंग लिखते लिखते हम हंड्रेड का टू हंड्रेड कर दिए। साहब ऐसा नहीं करना है, हमें प्रेसी राइटिंग लिखनी है, हमें ऐसे राइटिंग नहीं करनी है, इसलिए उसके साइज का ध्यान रखना है। Do not over complicate the précis and use easy vocabulary. बहुत लोग ऐसे होते हैं कि दो चार डिक्शनरी के बड़े बड़े शब्द उठा करके और डाल देते हैं वहाँ पे, इवेल्युएटर समझेगा कि बहुत बड़े हम अंग्रेजी के जानकार हो गए हैं। ऐसे करने से बचें। जब भी कम्युनिकेशन की बात आती है तो जनरल यूज, जो जनरल टर्मिनोलॉजी जो होती है उन्हीं को हमें यूज करना है। Do not make assumptions और add information in the précis as per your own imagination. हमें अपनी बातों को उसमें थोपना नहीं है, हमारे अपने हमें अपने व्यूज़ को उसमें नहीं देना है। हम क्या चाहते हैं, हम क्या सोच रहे हैं, हमारा क्या उस पर ओपिनियन है, ये सब चीज़ों से उसको कोई लेना देना नहीं है। वहाँ पर जो पैसेज राइटर है उसका क्या ओपिनियन है वो मायने रखता है। Do not give your own opinion और क्रिटिसाइज ओवर द कंप्रीहेंशन. ये क्रिटिसाइज भी नहीं करना है और अपना ओपिनियन भी नहीं देना है। जैसे हम अपना ओपिनियन देंगे या तो हम उसकी प्रशंसा करेंगे और नहीं तो हम उसका शिकायत करेंगे। ये दोनों वर्जित हैं, नहीं करने हैं। अवॉइड यूजिंग एब्रीविएशन। कई बार ऐसा होता है कि लोग सोचते हैं कि कुछ ऐसा ऐसा एब्रीविएशन डाल दूं कि अपने आप ही ये वन थर्ड हो जाएगा। होता है ना ऐसे ऐसे वर्ड हम, हम, हमारे, हमने देखा है कि लोग ऐसे ऐसे नोट, नोट शीट में वर्ड डालते हैं, एब्रीविएटेड फॉर्म डालते हैं, हमें खुद ही नहीं समझ में आता ये एब्रीविएशन कहाँ से आया है। स्टैंडर्ड एब्रीविएशन का लिस्ट होता है। एब्रीवी-, स्टैंडर्ड एब्रीविएशन अगर है तो उसको एक्सेप्ट करना चाहिए, अस-, अगर स्टैंडर्ड एब्रीविएशन नहीं है उसको अवॉइड करना चाहिए। So avoid using abbreviation. Do not enter statements in the question format in the précis. So कोई भी क्वेश्चन उसमें पूछना नहीं है। Do not focus on any one point for very long. Keep the information as precise, precise as possible. So क्या करना है, कई बार ऐसा होता है कि हमें प्रेसी राइटिंग करनी है ना, पूरा पैसेज हमने पढ़ लिया, एक सेंटेंस हमें समझ में आया, उसी एक सेंटेंस का हमने क्या किया, जूस बनाना शुरू कर दिया, उसी एक सेंटेंस का हमने रिफ्रेमिंग करना शुरू कर दिया और उसी एक सेंटेंस के इर्द गिर्द हमने प्रेसी राइटिंग लिख डाला।
गलत हो गया। अगर पैसेज राइटर को सिर्फ एक ही सेंटेंस लिखना होता तो इतना बड़ा पैसेज क्यों देता? इसलिए हमें क्या करना है, पैसेज राइटर जो जो कहना चाहता है वो सारी चीज़ों को हमें ध्यान में देना। ऐसा नहीं है कि एक सेंटेंस के ऊपर बहुत भारी हो गए और दूसरे तीसरे पर बहुत शॉर्टकट में आ गए। ऐसे करने से बचना है। अब अगर प्रेसी राइटिंग समझ में आ गई हो तो एक बार उसका रिकैप कर लेते हैं, एक बार उसकी समरी देख लेते हैं। प्रश्न आपसे है और उत्तर भी आप ही दे रहे हैं। What do you mean by précis writing? Précis writing is a summary or a gist of a comprehensive passage that is supposed to cover all the details and important aspects of the passage and convey the summary with the use of minimal words. बहुत अच्छा डेफिनेशन है प्रेसी राइटिंग का। प्रेसी राइटिंग क्या है? एक समरी है, एक gist of comprehensive, comprehensive passage है, suppose to cover all details and important facts है, and convey the summary with the use of minimal words है। बस इसी को सम प्रेसी राइटिंग कहते हैं। How do you write a précis? To write a good précis, read the passage given. पहले क्या करना है, पैसेज को पढ़ना है। Note down the important points. उसके बाद से जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं उनको नोट डाउन करना है। उसके बाद main idea of the important points and main idea of the passage. उसके बाद से use simple and clear words, तीन हो गए। And draft a final précis in the precise language. So इस तरीके से हमें पढ़ना है, पढ़ के समझना है, इस तरीके से समझना है, इस तरीके से पढ़ना है कि कुछ important points and main ideas छूट ना जाए। Important points and main ideas को ध्यान में रख करके पढ़ना है, सिंपल वर्ड यूज करना है और फाइनली एक प्रेसी राइटिंग कर देनी है। हो गया, इतना ही है précis writing. Next question, does a précis need a title? कुछ लोगों का प्रश्न होता है कि उसको टाइटल की ज़रूरत है, सब्जेक्ट की ज़रूरत है। Yes, whether asked और not, you are suppose to give a title to the précis. भले प्रश्न में, में पूछा गया हो चाहे न पूछा गया हो, हमें टाइटल देना ही है। टाइटल कैसा होना चाहिए? The title should convey the core idea of the passage. पूरे पैसेज का असली जिस्ट जो है वो टाइटल में कन्वे होना चाहिए। एक बार मैं टाइटल देखूं तो मुझे समझ में आ जाए ये कहना क्या चाहते हैं।
Next, what should be avoided in precis writing. So precis writing में हमें क्या नहीं करना है, क्या नहीं करना है? Do not use any abbreviation, abbreviation use नहीं करना है। Do not give any question in your precis, अपने तरफ से कोई प्रश्न पुटअप नहीं करना है। Do not express your own opinion, अपना व्यू ना दीजिए, अपना व्यू अपने पास ही रखिए। Do not keep it long, बड़ा तो इसको करना नहीं है। And avoid using complex vocabulary, so ऐसे ऐसे शब्द ना डाल दीजिए जिसको समझने के लिए खुद इवेल्युएटर को, अ, डिक्शनरी रेफर करनी पड़े। ऐसे शब्द भी नहीं यूज करने हैं जिसके ड्यूल ट्रिपल मीनिंग होते हैं, वो स्पॉइल कर सकते हैं हमारे प्रेसी को, इसका विशेष ध्यान रखना है। And fifth question is how long a precis writing could be. The length of precis varies greatly. So कहने का मतलब यह है कि प्रेसी राइटिंग का जो लेंथ है वो डिपेंड करता है कि किस तरीके का पैसेज है, उसके अनुसार थोड़े बहुत उसके लेंथ को वेरी होता है वो। A précis, a précis can be 100 और 200 वर्ड्स और approximately one word of one third of the length of the. So बिल्कुल ध्यान में हमें क्या रखना है, अप्रोक्सीमेटली 1/3 के आसपास में ला करके प्रेसी राइटिंग कंप्लीट करनी है। कई बार ऐसा होता है कि जो एग्जामिनर होते हैं, जो क्वेश्चन सेटर होते हैं, वो जो पैसेज देंगे उसमें वर्ड काउंट लिख करके देते हैं, कॉल ब्रैकेट में उसके बॉटम में राइट साइड में वर्ड काउंट करके लिख के देते हैं। अगर वर्ड काउंट उन्होंने कर दिया है तो अच्छी बात है, अगर वर्ड काउंट उन्होंने नहीं किया है तो वर्ड काउंट हमें करनी पड़ेगी, हमें वर्ड काउंट करना है सो that उसके 1/3 में हम पहुंच सकें। ठीक है साहब। कुछ लोग जो हैं उनको इंग्लिश में कम समझ में आई होगी और चाहे मोर क्लैरिटी के लिए थोड़ा हिंदी में भी समझ लेते हैं, मोर क्लैरिटी के लिए हिंदी में भी थोड़ा इसको समझ लेते हैं। जिस उद्धरण का संक्षेपण करना हो उसे तब तक पढ़ते जाना चाहिए जब तक उसका भाव पूर्ण रूप से स्पष्ट न हो जाए। भाव स्पष्ट होना चाहिए। आवश्यक बातों को रेखांकित करनी है, अंडरलाइन करनी है। चमत्कारपूर्ण उक्तियों, लोकोक्तियों, उदाहरणों, अलंकारों, पुनरावृत्ति, अवश्य अनावश्यक एवं असंगत बातों को छांट देनी चाहिए। प्रत्यक्ष कथन या संवाद की बातों को अपने शब्दों में कहा, अपने शब्दों में कहनी है। मूल बात की पकड़ रखनी है, अपनी ओर से कुछ कहना नहीं है। कहने का मतलब यह है कि मेन पैसेज क्या है उसको ध्यान में रखना है, अपनी तरफ से जोड़ घटा गुणा भाग करने की जरूरत नहीं है। हमें पैसेज जो है, जो राइटर है उसकी बातों को अपने तरीके से कहनी है, उसकी बातों को अपने तरफ से कह देनी है, सिर्फ अपने तरीके भी नहीं, अपने तरफ से कह देनी है। रेखांकित वाक्यों के आधार पर अपने, अपने शब्दों में एक कच्चा प्रारूप, एक ड्राफ्ट भी तैयार करना है। विचार मूल संदर्भ के अनुकूल हो, अपनी पर अपनी भाषा में ही लिखनी चाहिए। सो फिर से मैं बता रहा हूँ, ऊपर से एक सेंटेंस काट लिए, मिडिल से एक सेंटेंस काट लिए, लास्ट के एक सेंटेंस डाल दिए, नहीं चलेगा। इसको, इसको प्रेसी राइटिंग नहीं कहते हैं। प्रेसी राइटिंग जो होगी अपनी भाषा में लिखनी है। पढ़ लीजिए और पढ़ करके अपनी भाषा में लिखिए। हम पिक्चर देखने जाते हैं ना, पिक्चर देख करके जब आते हैं तो पिक्चर देख करके आने के बाद से लोगों को, अपने दोस्तों के बीच में जब हम बातें करते हैं तो ढाई घंटे तीन घंटे का पिक्चर हो तो ढाई घंटा तीन घंटा तो ना हम कहानी सुनाएंगे ना वो कोई कहानी सुनेगा। शॉर्ट फॉर्म में हम बता देते हैं ऐसे ऐसे हुआ था, वैसे वैसे हुआ था। तो ये प्रेसी राइटिंग जो है, स्टोरी वही है, बस कहने वाले हम बन गए हैं। सदैव संक्षेप, संक्षेपण सदैव अन्य पुरुष में लिखना चाहिए और उसी के अनुरूप सो थर्ड पर्सन में लिखना है, ये नोट कर लीजिए। जो भी हमारा प्रेसी राइटिंग है वो थर्ड फॉर्म में होगा। विचार का तारतम्य बना, मतलब कोहेसिव बना रहे, लिंक बना रहना चाहिए, मूल का पूरा भाव संक्षेपण में आ जाना चाहिए। जो, जो पैसेज में कहना चाहता है राइटर वो पूरी बातें आपके प्रेसी राइटिंग में आनी चाहिए। मूल प्रकरण में यदि शीर्षक न भी रहे तो भी एक उचित शीर्षक दे देना है, सो टाइटल देना ही है। इससे विषय समझने में बड़ी सुविधा होती है। अंत में संक्षेपण में प्रयुक्त शब्दों की गिनती करके लिख देना चाहिए। सो यहाँ पर ये कह रहे हैं कि हम जहाँ पर भी प्रेसी राइटिंग कर रहे हैं, प्रेसी राइटिंग करने के बाद से वर्ड काउंट करके लिख देंगे तो इवेल्युएटर के लिए अच्छा रहेगा। पत्र व्यवहार में और संदर्भ में जहाँ कहीं किसी अधिकारी के नाम और पद दोनों दिए हों वहाँ नाम हटाकर केवल पद का उल्लेख करना चाहिए। देखिए संक्षेपण का, प्रेसी राइटिंग का एक बहुत बड़ा मूल मंत्र है। जहाँ पर पत्र व्यवहार में और संदर्भ में किसी अधिकारी के नाम और पद दोनों दिए गए हों वहाँ पर केवल पद का उल्लेख कर दीजिए। नाम हो गया, पद हो गया, अधिकारी का पोस्ट हो गया, ये सारे चीज़ हटा करके सिर्फ पद का उल्लेख कर दीजिए, आपका संक्षेपण हो जाएगा। तो इस तरीके से हमने संक्षेप, हमने प्रेसिज राइटिंग देखा। प्रेसिज राइटिंग का ये वीडियो थोड़ा बड़ा हो सकता है, लेकिन ये कंप्लीट वीडियो है। प्रेसी राइटिंग का हम इसके बाद से कुछ प्रैक्टिस भी करेंगे। आने वाले समय में अगर टाइम मिलता है तो कुछ प्रैक्टिस भी हम करेंगे। मैं आपको इसके बाद एक ऐसा चीज़ बताता हूँ जहाँ पर प्रेसी राइटिंग के सारे रूल जो है वहीं के वहीं धरे के धरे रह जाते हैं। ये प्रेसी राइटिंग थोड़ा सा ये आपको लग रहा होगा कि ये संक्षिप्त का, संस्कृत का एक श्लोक है, मैं पढ़ देता हूँ। अष्टादश पुराणेषु व्यासस्य वचनं द्वयं परोपकारः पुण्याय पापाय परपीडनम इसका अर्थ ये हुआ कि महर्षि व्यास जी ने, महर्षि व्यास जी ने 18 पुराणों की रचना की है, अष्टादश पुराणेषु, अष्टादश मीन्स 18। सो महर्षि वेद व्यास जी ने 18 पुराणों की रचना की है और उन 18 पुराणों में सिर्फ दो ही विशिष्ट बातें कही गई हैं। पहला, परोपकार ही पुण्य है और दूसरा, परपीड़न अर्थात दूसरों को कष्ट देना ही पाप है। कहने का मतलब इससे बड़ा प्रेसी राइटिंग क्या हो सकता है? इसको प्रेसी राइटिंग कहते हैं। क्रक्स जो है उस, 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 उस पैसेज का, उस बुक्स का क्रक्स क्या है, उसको निकाल करके सामने रख देना ही प्रेसी राइटिंग है। सो यहाँ पर 18 पुराणों का जो प्रेसी राइटिंग सिर्फ दो ही विशिष्ट बातों में है, परोपकार ही पुण्य है और दूसरों को कष्ट देना ही पाप है। इसलिए हमें पुण्य, हमें परोपकार करनी चाहिए, दूसरों की भलाई करनी चाहिए और किसी भी कारण से पर पीड़ा का भागी हमें नहीं बनना चाहिए। ये आज का नीति श्लोक भी है और ये एक क्रक्स ऑफ प्रेसिस, प्रेसी राइटिंग भी है। जिन लोगों को rti से रिलेटेड चीज़ें पढ़नी है, rti के सारे क्लासेज और सारे एमसीक्यू SGKG 2.22 पर अवेलेबल है। यह हमारा दूसरा चैनल है SGKG 2.22, इस पर rti के सारे क्लासेज अवेलेबल हैं, वहाँ पर जा कर के rti के सारे क्लासेज देख लें। ये हमारा जो SGKG Studies है, इसमें आप देखेंगे, इसमें, अ, delegation of financial rules 1978 के भी क्लासेज हैं, पेंशन रूल्स भी हैं, मैनुअल ऑफ ऑफिस प्रोसीजर भी हैं, frsr भी है, CCS cca Rules भी है, CCS conduct rule भी है, कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया ऑलरेडी हम अपलोड करते जा रहे हैं, लोकसभा राज्यसभा की कार्यवाही के बारे में है, लीव रूल्स का बारे में है और GFR जनरल फाइनेंशियल रूल्स 2017 के बारे में भी इसमें दिया हुआ है। सिर्फ इसमें rti नहीं दिया हुआ है और rti ऑलरेडी अवेलेबल है SGKG 2.22 पर। सो आप एक एक वीडियो को पूरे प्ले लिस्ट में, एक बार प्ले लिस्ट में जाइए और उस पूरे वीडियो को एक बार देख लीजिए। एक प्ले लिस्ट खोलिए और उसमें से पूरे वीडियो को देख लीजिए। जहाँ कहीं भी इसमें बातें छूटी हुई होंगी, वीडियो छूटे हुए होंगे, क्लासेस छूटे हुए होंगे, वहाँ पर हम प्रयास करेंगे कि उसको पूरा का पूरा समय रहते कंप्लीट कर लें। कमर कस लीजिए, क्योंकि अब जो होना वाला, होने वाला है वो कोई ग्रेजुएशन पोस्ट ग्रेजुएशन का एग्जाम नहीं है, ये कंपटीशन है। मेरिट इसमें काउंट करता है और मेरिट काउंट कराने के लिए प्रेसी राइटिंग में हायर मार्क्स आनी ही चाहिए। इसके बाद हम प्रैक्टिस करेंगे। जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें, बेल आइकन प्रेस करें और अपने दोस्तों के बीच में भी शेयर करें। मिलते हैं अगले क्लास में, तब तक के लिए नमस्कार।